RAEBARELI SAMACHAR Chainal को देखने वाले दर्शकों को धन्यवाद व आभार। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें। आज की बड़ी खबर। सिविल लाइन चौराहे पर ट्रक टेलर ने बस की भीषण टक्कर मारी। अनियंत्रित तेज रफ्तार ट्रक ने रोडवेज बस को मारी जोरदार टक्कर। टक्कर के चलते रोडवेज बस घिसटती सड़क के किनारे दुकानों में घुसी। बस में बैठी करीब नौ सवारियां हुई घायल। सभी घायलों का जिला अस्पताल में चल रहा इलाज। चार की हालत गंभीर। ट्रक को हटाने का रेस्क्यू जारी। शहर कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत सिविल लाइन चौराहे की प्रयागराज लखनऊ हाईवे की घटना। मौके पर शहर कोतवाल की पूरी टीम मौजूद थी। बाद में सीओ सिटी नौ लोग घायल हैं। raebareli में आज सुबह सिविल लाइन पर ट्रक व बस में जोरदार भिड़ंत हो गई, जिससे नौ लोग घायल हो गए। घटना सुबह लगभग पौने छह बजे की बताई जा रही है। दुर्घटना के बाद सदर कोतवाल मौके पर पहुंचकर घायलों को जिला अस्पताल भेजा, जहां उनका प्राथमिक उपचार किया जा रहा है। जिला अस्पताल के emergency medical officer doctor S K Singh ने बताया कि दुर्घटना में कुल नौ लोग घायल हुए हैं, जिनमें चार लोग गंभीर हैं। फिलहाल इनका उपचार जारी है। Doctor S K Singh, EMO, जिला अस्पताल। RAEBARELI SAMACHAR Chainal को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज पर फॉलो करें। RAEBARELI SAMACHAR Chainal को देखने वाले दर्शकों को धन्यवाद व आभार। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें। आज की बड़ी खबर। सिविल लाइन चौराहे पर ट्रक टेलर ने बस की भीषण टक्कर मारी। अनियंत्रित तेज रफ्तार ट्रक ने रोडवेज बस को मारी जोरदार टक्कर। टक्कर के चलते रोडवेज बस घिसटती सड़क के किनारे दुकानों में घुसी। बस में बैठी करीब नौ सवारियां हुई घायल। सभी घायलों का जिला अस्पताल में चल रहा इलाज। चार की हालत गंभीर। ट्रक को हटाने का रेस्क्यू जारी। शहर कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत सिविल लाइन चौराहे।